रुफान मारती समंदर की लहरों के बीश में यहाँ पर यह गंगेश्वर महादियों मंदिर मौझूद है और पीछे आप देख सकते हैं कि समंदर की लहरे जो हैं वो किस तरीके से यहाँ पर रुफान मार रही हैं यह समंदर की लहरों का शोर जो है वो भी आपको सुनाई प और ये देखे सबसे शांदार चीज़ आप यहाँ पर जब आएंगे तो यह यहाँ नंदी मौजूद है और नंदी के अलावा यह देखे यहाँ पर कई सारे भगवान सबित के गई और यही मुख्य मंदिर है यह देखे यहाँ पर तो गंगेश्वर महादियो मंदिर जो है वो हम आपको दिखा रहे हैं और यहाँ पर आपको पांच शूलिंग नज़र आज़े देखे समंदर की लहरों के भीश में एक, दो, तीन, चार, पांच तो यह पांच शूलिंग जो है दरवसलिये पांडों न स्थापित की थी अपने-पने खत के साब से यह बड़ी वाली शूलिंग जो है बतायाता है कि भीम्स कि एक क्यों जो है उन्हें खत बड़ा था और अपने-पने कत के साब से है पड़ी खुस्तुरत तस्वीर यहां पर यहां आपको दिखा रहें देखे समंदर की लहरे यहां पर आती हैं यहां टकराती हैं और इन शुवलिंग से टकराने के बाद वो यहां से वापस लोट जाती हैं मानों ऐसा लग रहे हो कि बार-बार भगwałन भोलरनाग को वो स्नान करा रहे हैं ऐसी तस्वीर crude यह समंदर की लेहर देखिए यह तेज लेहर आई और यहां पर लेहर की असके बार यहां से वापस लोट गई तो भगवान का स्नान जो है वो लगातार चल रहा है और ये द्रिश जो है ये अपने आप में बहुत जादा मनोरक है बहुत मनमोहक है और ये तस्वीर आपने देखी नहीं होगी यूकि ऐसे आम तोर पर शोलिंग और एक साथ पांच शोलिंग और ये समंदर की लहरें यकीन मानिए रोमांचित करने वाली है इसलिए अगर आप आप दियू आने का प्लान करते हैं तो इस जगे पर जरूर आईए क्योंकि ये जो लहर आने वाली है पहाडों के बीश में से देखिए ये आपको रोमांचित कर देए तो बने रही हमाई साथ दियू शहर में और जो कुछ खास है वो आपको दिखाएंगे लेकिन ये इति